तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस मोस्ट इंपॉर्टेंट और धमाकेदार वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ, आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था वीडियो में भी, लाइव क्लास में भी आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि आखिर Muskaan Mam कहाँ है, कहाँ चली गई, मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन कब कराएंगी, कहाँ है Muskaan Mam, बुलाइए। तो देखिए, मैं आप सभी लोगों को बता दूँ कि ना ही मैं कहीं गई थी और ना ही मैं रेस्ट में थी। मैं आप सभी लोगों के लिए ही कॉन्टेंट तैयार कर रही थी। आप सभी लोगों की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है, इस एकेडमी के ऊपर है, तो इसीलिए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करवाएं। तो इसीलिए मैं आप सभी लोगों के लिए कंटेंट तैयार कर रही थी। इतना आसान थोड़ा ना होता है कंटेंट तैयार करना। मैं ऐसे कैसे कोई भी क्वेश्चन थोड़ा ना करवा देती हूँ जो इंपॉर्टेंट होता है। मैं सभी क्वेश्चन को इकट्ठा करती हूँ, कौन कौन से क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन पूछने की संभावना है, सभी तरह के ऑब्जेक्टिव Subjective को एक जगह इकट्ठा करके मतलब पेची करके मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन तैयार करना थोड़ा सा समय लगता है और इसलिए थोड़ी लेट हो जाती हूँ मैं। लेकिन मैं आप लोग को बताई हूँ ना कि हमारी एंट्री भले ही थोड़ी लेट होती है लेकिन सबसे ग्रेट होती है। आप लोग को पता होना चाहिए, देर आए लेकिन दुरुस्त आए, देर आओ लेकिन कंटेंट ज़बरदस्त होना चाहिए। इसीलिए थोड़ा सा लेट हो गया, बट कोई दिक्कत नहीं है, फाइनली मैं आ चुकी हूँ। और हाँ, ये जानकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि इतना दिन मेरा वीडियो अपलोड नहीं हो पाया ना, दो तीन चार दिन हो गया, तो आप लोग हमें अकेले छोड़े नहीं थे। वीडियो में, लाइव क्लास में आप लोग का कमेंट आ ही रहा था कि Muskaan Mam कहाँ है, कब आएंगी। तो ये देखकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि चलो और कोई नहीं, जो हमारे स्टूडेंट है इस चैनल के साथ जुड़कर पढ़ाई कर रहे हैं, वो हमें अकेला तो नहीं छोड़े, हमारे बारे में पूछ तो रहे, टेंस तो है। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है। तो खैर चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। जितना भी क्वेश्चन मैं आप लोग को करा रही हूँ, ये पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन है। और ध्यान रहे, अगर अभी तक आप लोग कुछ भी नहीं पढ़ाई किए हैं उर्दू में, या फिर अगर आप लोग पढ़ाई किए भी हैं, सभी स्टूडेंट के लिए ये वीडियो अमृत के समान है। यानी कि पाँच नंबर वाला Subjective क्वेश्चन जो है ना, इस वीडियो से क्लियर हो जाने वाला है। जो भी क्वेश्चन पाँच नंबर वाला पूछेगा इसी क्वेश्चन में से उठाएगा आप लोग के बोर्ड एग्जाम में। तो इसीलिए हर एक क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। हो सकेगा तो जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्जाम है ना, उसके एक दिन पहले रात को ही ये वीडियो देखकर जरूर जाइएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से। मैं आप सभी लोगों के लिए इतना ज़्यादा मेहनत करती हूँ, इतना कठिन परिश्रम, तो आप मेरे लिए एक छोटा सा काम तो कर ही सकते हैं। और वो काम ये है कि जितने भी लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी लोग कम से कम इस वीडियो को पाँच लोगों के पास शेयर ज़रूर करें। पाँच लोगों से ज़्यादा लोगों के पास अगर आप लोग शेयर कर देते हैं तो मेरे लिए और भी ज़्यादा खुशी की बात है, लेकिन कम से कम पाँच लोगों के पास ज़रूर शेयर करें। और जिनके पास आप लोग शेयर कर रहे हैं उनको भी बोलिए कि आप लोग भी पाँच लोगों के पास शेयर करें। ये इसलिए मैं बोल रही हूँ ना, ताकि वो सभी स्टूडेंट जो उच्च स्तर की शिक्षा से वंचित है उन तक भी उच्च स्तर की शिक्षा पहुँच सके। हमारा उद्देश्य यही है कि जो स्टूडेंट मतलब किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी किसी भी वजह से नहीं कर पा रहे हैं, उर्दू, उर्दू की हो या फिर हिंदी की या फिर मैथ की, किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी किसी वजह से मतलब नहीं हो पा रही, उनकी उच्च स्तर की शिक्षा उन तक नहीं पहुँच पा रही है, तो हमारा ये चैनल, हमारा ये जो टीम है, ये एकेडमी उन स्टूडेंट तक उच्च स्तर की शिक्षा फ्री ऑफ कॉस्ट पहुँचा सके, यही हमारा उद्देश्य है। और उनकी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करवा सके। तो आप लोग भी थोड़ा सा हेल्प करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें, सभी लोगों को बोले भी कि शेयर करने के लिए। और उसके बाद से वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, वीडियो को लाइक भी कर दे। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी कि घंटे को दबा लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक है, तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना है, मैं आप लोग को समझा कर आंसर तो बताऊंगी, तो समझ कर आंसर याद करना है, बहुत जल्द याद होगा और लंबे समय तक याद रहेगा। तो without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि देखिए यहाँ पर सवाल नंबर दो लिखा है, जबकि पहला सवाल है, तो आप लोग नंबरिंग पर नहीं जाइएगा, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ना वही मैं उठाई हूँ, तो नंबरिंग पर आप लोग को नहीं जाना है। तो देखिए सबसे पहला सवाल कि बाग़ बहार हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन से मेल खाती है या नहीं, वजाहत कीजिए। कहने का मतलब ये है कि बाग़ बहार नाम का ये जो दास्तान है, ये बाग़ बहार नाम का दास्तान हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन यानी कि हिंदुस्तानी सभ्यता से मेल खाती है या नहीं, ये आप लोग को बताना है, वजाहत करना है। तो आंसर यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है। देखिए जवाब में है कि बाग़ बहार मीर अमन की तसनीफ़ है, यानी कि बाग़ बहार ये जो है ना, ये मीर अमन दहलवी का लिखा हुआ दास्तान है जो हिंदुस्तानी तहज़ीब व तमद्दुन के एतबार से लिखी गई है, जो हिंदुस्तानी सभ्यता के एतबार से लिखी गई है, हिंदुस्तानी सभ्यता को मद्देनज़र रखते हुए लिखी गई है। जब यह मंज़र आम पर आई तो पूरे मुल्क में इसे मकबूलियत हासिल हो गई। जब इसको प्रकाशित किया गया इस दास्तान को, तो पूरे मुल्क में मकबूलियत हासिल हुई, बहुत ज़्यादा ये दास्तान फेमस हुआ, बहुत ज़्यादा लोग इसको पसंद किए और मीर अमन दहलवी को फोर्ट विलियम कॉलेज की तरफ से पाँच सौ रुपये का इनाम भी मिला और उस वक्त पाँच सौ रुपये बहुत ज़्यादा था। ठीक है, तो पाँच सौ रुपये का मीर अमन दहलवी को इनाम भी मिला था। बाग़ बहार कदीम और उर्दू नस्र की संग मेल की हैसियत रखती है। और आगे देखिए, इस दास्तान में जो वाक़ात बयान किए गए हैं, यानी कि जो घटनाएँ, जो कहानी बताई गई है, वह आसान और सादा ज़ुबान में बयान है। ठीक है, ये बहुत ही सिंपल, मीर अमन दहलवी जो है ना बहुत ही सादा और सिंपल ज़ुबान यानी कि भाषा का यूज़ किए हैं। मीर अमन ने इस किताब के तर्जुमा में हिंदुस्तानी ज़ुबान की नुमाइंदगी की है। हिंदुस्तानी ज़ुबान को इन्होंने ज़्यादातर यूज़ किया है इस दास्तान में, जिसमें दो सौ दो सौ बरस पहले की हिंदुस्तानी तहज़ीब की झलक मिलती है। और इतने मतलब वैसे ज़ुबानों का इन्होंने इस दास्तान में इस्तेमाल किया है जो 200 बरस पहले, 200 साल पहले की हिंदुस्तानी तहज़ीब की झलक उसमें मिलती है। ठीक है, बाग़ बहार का शुमार उर्दू नस्र की मकबूल तरीन तसनीफ़ों में होता है जो आवाम व ख़्वास की ज़ुबान में लिखी गई है। तो इस तरह आप लोगों को लिखना है लंबा चौड़ा आंसर। ये हो गया आप लोगों का फर्स्ट का आंसर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये सारा पाँच नंबर वाला है, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट समझते हुए आप लोग क्वेश्चन को देखकर ध्यान से समझकर याद करते चले, खुद से आंसर भी देने की कोशिश करें। तो देखिए दूसरा सवाल है कि बाग़ बहार की नस्र, बाग़ बहार नस्र की क्या अहमियत है। बाग़ बहार की नस्र की क्या अहमियत है। नस्र मैं आप लोग को बता चुकी हूँ कि जो आम बोलचाल की तरह लिखा जाए, जो जिस जैसे कि हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं ना, उस तरह जो लिखा जाता है उसको कहते हैं, उसको हिस्सा नस्र के अंतर्गत रख देते हैं। जैसे कि अफसाना हो गया, खुद नविश्त हो गया, ठीक है, ये सब क्या हो जाएगा, निबंध हो गया, ये आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है तो इसको नस्र के अंतर्गत रख देते हैं। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बाग़ बहार ये जो दास्तान है, दास्तान भी नस्र के अंतर्गत आता है, तो ये बाग़ बहार जो दास्तान है ये नस्र में क्या अहमियत रखता है, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग को बताना है कि उर्दू नस्र की तारीख़ में बाग़ बहार को एक सिंध की हैसियत हासिल है। देख रहे हैं, इसी तरह आप लोग को स्टार्टिंग करना है, बहुत ही ज़बरदस्त स्टार्टिंग है। इसके इसके मुसन्निफ़ मीर अमन दहलवी हैं। ठीक है, आप लोग जानते ही हैं बाग़ बहार नाम के इस चैप्टर के राइटर कौन है, मीर अमन दहलवी, आप बोल सकते हैं दास्तान। तो देखिए आगे लिखा है, जिन्हें उर्दू नस्र का मुवहिद कहा जाता है। मीर अमन को क्या कहा जाता है, उर्दू नस्र का मुवहिद। बाग़ बहार की नस्र निगारी में सादगी और रवानी है। अरबी व फ़ारसी के अल्फाज नहायत शुस्ता और बरजस्ता इस्तेमाल किए गए हैं। मीर अमन ने रिवायती तौर पर उर्दू ज़ुबान व अदब की तरवीज़ व इशाअत की है और वाक़ात में तरमीम व इज़ाफ़ा का असूल भी बरता गया है। सतही तौर पर हम कह सकते हैं कि बाग़ बहार की असलूब नहायत सहल और सादा है। उर्दू नस्र की किताब बाग़ बहार हिंदुस्तान की तारीख़ में आज तक काबिल सिंध समझा गया है। बाग़ बहार की नस्र निगारी एक गैर मामूली नौईत पर मुक़द्दम मकदम है। बाग़ बहार का अंदाज़ बयान इनफरादी आहंग पर कायम है जो उसकी नस्र की अहमियत की दलील है। तो इस तरह जिस तरह लिखा है लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, पाँच नंबर वाला है तो थोड़ा आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखना ही पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेड़ पर चढ़े पागल ने किस मसले पर तकरीर शुरू की। पेड़ पर जो चढ़ा पागल था वो कौन से मुद्दे पर तकरीर तर, तकरीर करना स्टार्ट कर दिया था, भाषण देना स्टार्ट कर दिया था। तो आप लोगों को पता होगा, बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन है, एकदम हलवा क्वेश्चन। देखिए जवाब में लिखा है कि पाकिस्तान के कैद खाने में एक ऐसा पागल था जो हिंदुस्तान पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ख़्याल में पागल था। मतलब हिंदुस्तान पाकिस्तान के कैद खाने में एक ऐसा पागल था जो हिंदुस्तान पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ख़्याल में पागल हो गया था, क्योंकि हिंदुस्तान पाकिस्तान में बंटवारा हुआ था और किसी को मतलब कुछ भी नहीं मालूम था कि पाकिस्तान कहाँ है, हिंदुस्तान, ये सब सभी लोग इसी में उलझ कर रह गए थे। तो वही जो है ना, हिंदुस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान के चक्कर में वो पाकिस्तान के कैद खाने में रहा रह रहा एक पागल बहुत ज़्यादा पागल हो गया था और एक दिन दरख्त पर चढ़ गया और हिंदुस्तान पाकिस्तान के नाजुक मसले पर तकरीर करने लगा। किस पर तकरीर करने लगा? तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के नाजुक मसले पर तकरीर करने लगा। सिपाहियों ने दरख्त से नीचे उतरने को कहा तो उसने कहा कि मैं हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ और न कि पाकिस ना पाकिस्तान में। अच्छा, सिपाहियों ने कहा नीचे उतर उतर जाओ, तुम क्यों उस पर चढ़े हो? तो वो बोल रहा है पागल, क्या बोलता है कि मैं ना तो हिंदुस्तान में रहना चाहता हूँ और ना ही पाकिस्तान में, बल्कि मैं इसी दरख्त पर रहना चाहता हूँ। लो भाई, तो ये इस तरह बातें करता है और इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है, आप लोगों को मैं पढ़ा भी चुकी हूँ, अगर पढ़े हैं तो एकदम आप लोगों को मज़ा आ गया होगा और आप लोग जानते भी होंगे। आगे बढ़ते हैं, टोबा टेक सिंह के कर्ब को अपने अल्फाज में बयान कीजिए। ओके, तो यहाँ पर स्टार्ट है टोबा टेक सिंह के बारे में लंबा चौड़ा। तो देखिए, टोबा टेक सिंह एक मुख्तसर अफसाना है।
टोबा टेक टोबा टेक सिंह ये क्या है? मुख्तसर अफसाना यानी कि लघु अफसाना है, लघु कहानी है, ज़्यादा ना लंबा और ना ही ज़्यादा छोटा, एकदम जो मीडियम होता है ना उस तरह का ये अफसाना है। टोबा टेक सिंह पंजाब के एक गांव से बिछड़ गया था और जेल में पहुंच गया था। अपने ख़ानदान और भाई बहन की जुदाई में सोचते सोचते पागल हो गया था। इसी कर्ब के आलिम आलम में पंद्रह साल तक लाहौर के पागल खाने में रहा। अक्सर व बेशतर उसकी ज़ुबान से अजीब अल्फाज सुनाई देता था। और वो कौन सा अल्फाज था? तो ऊपर ऊपर दी गड़गड़ दी एंकस दी बेधनिया दी मंग दी दाल ऑफ टोबा टेक टोबा टेक सिंह इंडिया पाकिस्तान। इसी तरह का ये वो जो है ना अल्फाज अपने मुंह में बड़बड़ाता रहता था, बोलते ही रहता था, जिसका कोई मतलब ही नहीं है। और देखिए आगे क्या लिखा है कि पंद्रह बरसों तक यह अपने पाँव पर खड़ा रहा और इन पंद्रह सालों में कभी भी सोया नहीं। इसके पाँव सूज गए थे, अलबत्ता कभी कभी दीवार से टेक लगा लेता था। ठीक है, आप लोग जानते ही हैं, ये मैं आप लोग को कहानी पढ़ाई भी हूँ, बहुत ही मज़ेदार ये भी कहानी है। बेचारा टोबा टेक सिंह जो था वो वही पागल वाला, पागल खाने की बात की जा रही है। वो पागल खाने में इसके टोबा टेक सिंह के जितने भी परिवार वाले थे, एक दिन बेड़ियाँ लगाकर उस पागल खाने में लाकर छोड़ देते हैं। उसके बाद से अपने ख़ानदान और भाई बहन की जुदाई में सोचते सोचते वो और भी ज़्यादा पागल हो जाता है और पंद्रह पंद्रह सालों तक वो लाहौर के पागल खाने में रहता है। और उसके ज़ुबान से हमेशा कौन से अल्फाज निकलते थे? तो ये जो लिखा है ऊपर दी गड़गड़ दी एंकस दी बेधनिया दी मंग दी दाल ऑफ टोबा टेक सिंह इंडिया पाकिस्तान। और उसके बाद से पंद्रह सालों में एक बार भी वो सोया नहीं था और हमेशा वो अपने पैरों पर खड़ा ही रहता था। भले उसको मतलब थोड़ा सा झपकी लेना था, आराम लेना था, तो वो दीवार से टेक लगाकर थोड़ा सा रेस्ट ले लेता, बट सोता कभी नहीं। उसके पाँव सूज गए थे। तो ये आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अफसाना प्रॉमिस की रोशनी में आज के अहद के इंसानी रिश्तों पर इजहार ख्याल पेश कीजिए। सवाल पूछा जा रहा है कि ये जो अफसाना कहानी है प्रॉमिस, जो कि आप लोग के बुक में दिया गया भी है, तो इस प्रॉमिस नाम के अफसाने की रोशनी में अभी के ज़माने के यानी कि आज के अहद के इंसानी रिश्तों पर इजहार ख्याल आप लोगों को पेश करना है। अब देखिए जवाब ऑलरेडी यहाँ पर लिखा जा चुका है और आप लोग अनुमान लगा लें कि किस तरह आप लोग को स्टार्टिंग करनी है। देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि आज के अहद के इंसानों को अपनी ही पड़ी हुई है। सही बात है भाई, अभी के ज़माने में जितने भी लोग हैं ना, सभी लोग अपने ही बारे में सोच रहे हैं। कोई भी इंसान निस्वार्थ भावना से किसी दूसरे इंसान की मदद कर ही नहीं रहा है। मतलब हंड्रेड परसेंट में से पाँच प्रतिशत, फाइव परसेंट लोग ही ऐसे होंगे जो निस्वार्थ भावना से किसी दूसरे इंसान की मदद करते होंगे, फिक्र करते होंगे। लेकिन जो पंचानवे प्रतिशत लोग हैं ना, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग, वो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं।
अपना काम बनता और भाड़ में जाए जनता। सही बात है कि नहीं? अगर कोई इंसान दूसरे इंसान से बातें कर रहा है, एकदम अच्छे तरीके से प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें कर रहा है ना, तो समझिए कि उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न ज़रूर है। या तो उससे कोई काम होगा, कोई मतलब कुछ लेना होगा या फिर कोई काम करवाना होगा, तभी वो उस तरह से बातें कर रहा है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि आज के अहद के इंसानों को अपनी ही पड़ी हुई है। एक ज़ईफ़ माँ जो दो साल से बिस्तर मर्ज़ पर पड़ी रहती है, उसके सारे बदन में कैंसर फैल चुका होता है, मौत किसी भी वक्त आ सकती है। उसके बेटे जनाजा को कांधा देने आ जाते हैं, दिल से नहीं चाहने के बावजूद सिर्फ दिखावे की खातिर उस जगह पर मौजूद रहते हैं। जो ज़ईफ़ माँ, बूढ़ी माँ दो साल से बिस्तर मर्ज़ पर पड़ी रहती है ना, उसका नाम रहता है अम्मो। ये कहानी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग चैप्टर पढ़े भी होंगे, बहुत ज़्यादा इमोशनल कर देने वाली कहानी है, ठीक है। तो वो अम्मो जो रहती है उसके सारे बदन पर कैंसर फैल गया रहता है और उसकी मौत किसी भी वक्त हो सकती है। और अम्मो जो है ना अपने चारों बेटे, उसके चार बेटे रहते हैं, चारों बेटों से प्रॉमिस ली रहती है कि जब मैं मर जाऊँ ना, मेरा इंतकाल हो जाए, तो तुम चारों मेरे जनाजे को कांधा दोगे। तो वही जो है ना, इस अम्मो की मौत किसी भी वक्त हो सकती है। तो क्या करती है अम्मो की दाई, चारों बेटे के पास कॉल करती है कि आप लोग आ जाइए, कभी भी इनकी मौत हो सकती है। तीन बेटे तो विदेश में रहते हैं तो तुरंत आ जाते हैं, सिर्फ इसलिए कि अम्मो के जनाजे को कांधा देना है, इसीलिए सिर्फ आते हैं, ठीक है। और उसके बाद से जो सबसे छोटा बेटा, चौथा बेटा रहता है ना, वो जिस देश में उसकी माँ रहती है उसी देश में वो रहता है। तो वो बोलता है कि देखो जब भी अम्मो की मौत होगी तुम मुझे कॉल करके बुला देना, आकर मैं कांधा देकर चला जाऊंगा। सोचिए बेटे ऐसे होकर बोल रहे हैं, ठीक है। और अपनी मसरूफियत और अपनी अपनी जाह व तलब के खातिर माँ की मौत का इंतज़ार करते हैं। माँ की मौत वाकई नहीं होती और उसे नज़े के आलम में छोड़कर चुपके से रुखसत हो जाते हैं। तो होता ये है कि जब तीनों बेटे आ जाते हैं अम्मो के, जो अम्मो का जनाजा होता है उसको मतलब कांधा देने के लिए, तो बेचारी तो अम्मो अभी मरी नहीं रहती है, तीनों बेटों को एक साथ दे, देखती है, बहुओं को देखती है, पोते पोतियों को देखती है, तो बहुत ज़्यादा खुश होती है, ठीक है। और यही शायद खुशी रहता है जिसके वजह से अम्मो धीरे धीरे ठीक होने लगती है। अब उसके बेटे देखते हैं कि भाई ये तो अम्मो मर ही नहीं रही है, मेरी माँ मर ही नहीं रही है। अब ये क्या करते हैं, धीरे से दाई को बुलाते हैं और बोलते हैं कि ये लो कुछ पैसे और अम्मो का देखभाल करते रहना और उनकी तबीयत हमें फ़ोन पर बताते रहना, और ये कहकर वो चले जाते हैं। और शायद यही बात जो है ना अम्मो सुन लेती है और पैसे देते हुए देख लेती है, और वो अपने अंदर सोचती है, बहुत ज़्यादा सोचती है कि देखो ये मेरे अपने बेटे होकर भी कितने मतलब कितना गैर की तरह बर्ताव कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं, अपनी मसरूफियत, कितने ये लोग मसरूफ़ हो चुके हैं। ये सिर्फ यहाँ पर आए थे मेरे जनाजे को कांधा देने के लिए और मेरी मौत नहीं हुई तो देखिए ये फिर से लौट रहे हैं मुझसे बिना बताए ही। तो ये बहुत ज़्यादा सोचती है और वहीं पर जो है ना अम्मू का इंतकाल हो जाता है। और उसके बाद से दाई फ़ोन करके बोलती है, जनाजा जो लेकर मतलब उठाया जाता है उसके पास फ़ोन करके बोलती है कि डेड बॉडी यहाँ पर पड़ी हुई है, आकर लेकर चले जाओ।
और उसके बाद से वो जो चारे चारों बेटे वादा किए रहते हैं, प्रॉमिस किए रहते हैं अम्मो से, वो वादा टूट जाता है और बेचारी अम्मो की मौत हो जाती है। तो कुछ इस तरह से कहानी है, ज़्यादा ही मैं लंबा खींचती बट कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अफसाना प्रॉमिस की तलखीस पेश कीजिए या प्रॉमिस का खुलासा कीजिए, यानी कि आप लोगों को प्रॉमिस नाम की कहानी, ये जो अफसाना है इसका खुलासा बयान करना है कि इसमें क्या बताया गया है। तो मैं पूरी कहानी तो मैं आप लोगों को बता ही दी, आप लोग इतना लंबा चौड़ा पढ़ लीजिए, ओके कोई दिक्कत नहीं है, मैं ही पढ़ देती हूँ। जवाब में लिखा हुआ है, मतलब खुलासा कर देना है, प्रॉमिस नाम के चैप्टर में क्या बताया गया है वही बता देना है। अब लफ्ज़ों को सजाकर आप लोगों को लिखना है, जिस तरह आप लोग अंदाज़ा लगा लीजिए कि कैसे लिखना है। देखिए, अफसाना प्रॉमिस जिलानी बानो का अफसाना है। इस अफसाने का मरकज़ी किरदार माँ है, यानी कि अम्मो। शौहर की मौत के बाद किसी भी बेटे के साथ नहीं रह पाती है। इसके बाद उसके सारे बदन में कैंसर का मर्ज़ फैल चुका है। उसकी मौत किसी भी वक्त वाक़ हो सकती है। उनके बेटे ने जानबूझकर चंद बहानों का सहारा लेकर आबाई घर में रहने पर मजबूर कर दिया और वह अपनी जिस्मानी तकलीफ़ को सहती हुई अपने दिल दर्द को भी झेलती रहती है। उसकी कोई परवाह नहीं करता। उसके बेटे उसके जनाजा को कांधा देने के लिए आते हैं, लेकिन मसरूफियत की वजह से अपनी माँ को नज़े की हालत में छोड़कर रुखसत हो जाते हैं। तो वही बात जो भी मैं आप लोगों को बताई पूरी कहानी यहाँ पर देखिए, ये शॉर्ट कॉर्न में भी बताया गया और बहुत ही अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर लिख दिया गया है, एकदम खुलासा कर दिया गया। तो इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लोगों के जहनों से कैसे फरामोश हो गए। डायरेक्टर जनरल जो सैयद अजीज़ अहमद थे, लोगों के दिलों से कैसे फरामोश हो गए, लोग उन्हें कैसे भूल गए, यही आप लोगों को बताना है। एकदम सिंपल और हलवा क्वेश्चन है, आप लोग जानते भी होंगे इसका आंसर। देखिए लिखा हुआ है कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद जब ओहदे से सबकदोश हुए तो गाड़ी रखना छोड़ दिए। भाई सैयद अजीज़ अहमद जो थे ना, डायरेक्टर जनरल के जब पोस्ट से रिटायर हुए तो उनके पास जो भी मोटर गाड़ी वगैरह, जो भी कार वगैरह था, वो सब रखना छोड़ दिए। अपने घर पर नेम प्लेट भी लगवाया तो सिर्फ अजीज़ अहमद लिखा, जिससे मालूम हो सके कि उस घर में अजीज़ अहमद रहते हैं, लेकिन लोग उनको भूल गए। वो अपने घर के सामने जो नेम प्लेट लगवाए थे ना, उस पर सिर्फ अजीज़ अहमद लिखवाए थे, डायरेक्टर जनरल नहीं लिखवाए थे। तो ये भी एक कारण था जहन से फरामोश होना, लोग मतलब ये भी एक कारण था कि लोग उन्हें भूल गए और वह गोशा नसी की हैसियत से रहने लगे। यहाँ तक कि लोगों ने यह भी भुला दिया कि वह सैयदज़ादे थे। शफ़ी जावेद ने भूले बिसरे गीत में इस बात को पेश किया है कि लोग किस कदर खुदगर्ज होते हैं कि ओहदे को पहचानते हैं, आदमी को नहीं। शफ़ी जावेद जो है ना, भूले बिसरे गीत नाम की इस कहानी से यही बताने की कोशिश की है कि लोग ओहदे यानी कि पोस्ट को पहचानते हैं, आदमी को नहीं। बताइए, जब सैयद अजीज़ अहमद डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर थे तो उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता था, बहुत ज़्यादा सम्मान दिया जाता था। लेकिन जैसे ही उनका रिटायरमेंट हुआ, रिटायर हो गए उस पोस्ट से, तो धीरे धीरे का धीरे धीरे उनका जो अहमियत है वो कम होने लगा और लोग उनको रिस्पेक्ट देना थोड़ा कम कर दिए। और जैसे ही दो तीन साल, पाँच साल, दस साल बीता, वैसे ही मतलब सभी लोग सैयद अज़ीज़ अहमद को भूल गए कि वो कभी डायरेक्टर जनरल भी थे। तो ये मतलब बात जो है ना उजागर करने की कोशिश किए हैं शफ़ी जावेद भूले बिसरे गीत नाम के इस कहानी इस अफसाना के ज़रिए। आगे बढ़ते हैं। आप डायरेक्टरी की लाश कब तक कांधों पर लिए फिरेंगे, यह बात बीवी ने सैयद अज़ीज़ अहमद से क्यों कही, बताना है। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, जवाब देख लेते हैं। सैयद अज़ीज़ अहमद की बीवी से अक्सर व बेशतर झगड़ा होता रहता था और वह कहती थी कि जब आप अपने ओहदे से सबकदोश हो गए तो डायरेक्टरी का लाश कब तक अपने कंधे पर लिए फिरेंगे। सैयद अज़ीज़ अहमद सबकदोश होने के बाद हर तरह से बेकार हो गए थे और मियाँ और बीवी दोनों बूढ़े हो गए थे और आमदनी कम होने की वजह से तंगी की ज़िंदगी गुजार रहे गुजारते थे। कभी कभी सैयद अज़ीज़ अहमद सोचते थे कि मैं डायरेक्टर जनरल के ओहदे पर काम कर चुका हूँ और अपने कमतर मयार के काम से सबकी का एहसास पैदा करते थे। इसी वजह से बीवी ने अज़ीज़ अहमद से यह बात कही कि डायरेक्टरी का लाश कब तक अपने कंधे पर लिए फिरेंगे। आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो फिर से एक बार समझा दे रही हूँ। जो सैयद अज़ीज़ अहमद की बीवी है ना, वो सैयद अज़ीज़ अहमद से इसलिए कहती हैं कि डायरेक्टरी की लाश कब तक अपने कंधे पर लिए फिरेंगे, ये इसलिए बोलती है ना क्योंकि सैयद अज़ीज़ अहमद डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से रिटायर हुए थे और रिटायर होने के बाद उनके घर में तंगी थी, पैसे की कमी थी और जिसके वजह से सैयद अज़ीज़ अहमद ये सोच रहे थे कि मैं डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर काम कर चुका हूँ और उसके बाद से फिर मैं ये छोटा मोटा काम करूँगा तो लोग क्या सोचेंगे, मेरी क्या अहमियत ही रह जाएगी, मेरी क्या इज्जत ही रह जाएगी। इसीलिए वो छोटा मोटा काम नहीं करते थे और इसीलिए उनकी बीवी जो है ना वो कहती थी कि कब तक डायरेक्टरी की लाश अपने कंधे पर घूमते रहेंगे, लिए फिरेंगे। वही बात है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। पाँच नंबर वाला सवाल है, तो जितना लंबा लिखा है ना उससे आप लोग और भी ज़्यादा अगर लंबा लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे पाँच नंबर वाला है तो ना ज़्यादा लंबा और ना ही ज़्यादा छोटा, एकदम मीडियम लिखना है आप लोगों को ताकि फुल मार्क्स आप लोगों को मिल जाए। और इतना ज़्यादा नहीं लिख दीजिए कि टाइम ही वेस्ट हो जाए, तो टाइम का भी ख्याल रखना है और लेंथ का भी ख्याल रखना है। अफसाना भूले बिसरे गीत का खुलासा लिखिए या अफसाना भूले बिसरे गीत का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। देखिए आप लोगों के बुक में जितना भी अफसाना दिया गया है ना, कहानी, उन सभी कहानी को मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, ऑल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। तो जितना भी कहानी दी है उसमें से एक कहानी का खुलासा करने के लिए तो पक्का है कि पूछेगा, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। तो सभी कहानी को, सभी अफसाने को आप लोग को ध्यान में रख लेना है कि हाँ इस कहानी में ये बताया गया, इस कहानी में ये बताया गया है, और जिस कहानी का खुलासा करने के लिए पूछेगा एकदम आराम से लफ्ज़ों को सजाकर आप लोग को खुलासा कर देना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर पूछ दिया है कि अफसाना भूले बिसरे गीत का खुलासा कीजिए। जो कहानी है भूले बिसरे गीत, इसका खुलासा बयान करना है, बताना है कि इस कहानी में, इस चैप्टर में क्या बात बताया गया है, क्या उजागर किया गया है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि अफसाना भूले बिसरे गीत शफ़ी जावेद का अफसाना है। स्टार्टिंग आप लोग को इसी तरह रखना है। सैयद अजीज़ अहमद डायरेक्टर जनरल के ओहदे से सबकदोश हुए थे। उनकी ईमानदारी असूल पसंदी का उनके बेटे उनकी उनका मजाक उड़ाते थे। एक मिनट, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। उनकी ईमानदारी उसूल पसंदी का उनके बेटे उनका मजाक उड़ाते थे। यहाँ पर बोला जा रहा है कि सैयद अजीज़ अहमद जो थे उनका बेटा उनका मजाक उड़ाया करता था कि आप डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर जब काम कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा ईमानदारी से काम करते थे, तो आपकी ईमानदारी से ये जो की गई काम है इससे कोई फ़ायदा हुआ? अभी तो हम लोग तंगी में है ना, हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, हमारे घर में पैसे की कमी है, तो आपके डायरेक्टर जनरल होने से कोई फ़ायदा है? इतना ही ज़्यादा ईमानदारी से काम किए तो ईमानदारी से काम करने का आपको कोई फ़ायदा हुआ, कोई लाभ हुआ? और यही कहकर जो है ना उनका बेटा उनका मजाक उड़ाया करता था सैयद अजीज़ अहमद का। मुलाजमत से रिटायर होने के बाद लोगों के हाफजे से फरामोश होने के साथ साथ अपनों के रवैये और सलूक की सफ़ाकी और बेरहमी को सैयद अजीज़ अहमद शिद्दत से महसूस करते थे। ठीक है, और बेकार फेंकी हुई ट्रांजिस्टर जैसी चीज़ से दिल बहलाने की कोशिश करते हैं, उसे अपना साथी और सहारा समझते हैं जिसकी तलाश में अपनी जान तक गंवा बैठते हैं। यही हुआ है, लास्ट में वो पुराने ट्रांजिस्टर को ढूंढते हैं और जब उनको ट्रांजिस्टर जैसे ही मिलता है और भूले बिसरे गीत जैसे ही वो प्रोग्राम जो है ना वो सुनने के लिए उस ट्रांजिस्टर को ऑन करते हैं, तैसे ही उनकी मौत हो जाती है। तो ये आप लोग पूरा कहानी जानते हैं और आई थिंक आप लोग को समझ में आ भी गया होगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट। इब्राहिम सक्का के मरकज़ी किरदार का सरापा बयान कीजिए। इब्राहिम सक्का जो कि मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर, उसके बारे में आप लोगों को बताना है। तो जवाब देखते हैं फटाफट। उर्दू ज़ुबान व अदब में सलाम बिन रज़ाक एक बेहतरीन अफसाना निगार हैं। इस अफसाने का मरकज़ी किरदार इब्राहिम सक्का है। मेन कैरेक्टर क्या है? इब्राहिम सक्का। यूँ तो धोरन गांव का एक ईमानदार और तन्हा साकी है जिसके हाथ से पूरा गांव पीता है। एक साकी है इब्राहिम सक्का। मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी, पूरी कहानी बताई हूँ। तो इब्राहिम सक्का जो है ना वो एक साकी रहता है, यानी कि पानी पिलाने वाला रहता है। तो वो सभी गांव को पानी पिलाता है और पूरा गांव उसी के हाथ से पानी पीता है। इब्राहिम सक्का एक गैर मामूली इंसान की हैसियत से इस अफसाने का मरकज़ी किरदार है। उसकी ज़िंदगी में रंज व गम है। मेहनत कश और हलाल रिज़्क का मेहनत कश और हलाल रिज़्क हासिल करने वाला धोरन गांव का इंसान है जो बेदार खां देशमुख की बहन से मोहब्बत करता है, लेकिन अपनी गुर्बत की वजह से मोहब्बत का इजहार नहीं करता। सब्र व शुक्र की पेच व ख़म में अपनी ज़िंदगी गुजारता है। जब देशमुख की बहन दुनिया छोड़कर चली जाती है तो इब्राहिम सक्का उसकी कब्र से लिपट जाता है और अपनी जान दे देता है। यही है पूरी कहानी का मरकज़ी किरदार, मतलब मरकज़ी आप बोल सकते हैं ख्याल। पूरी कहानी में क्या बताया गया है, क्या है पूरी कहानी इब्राहिम सक्का नाम के इस अफसाने में, वो सारा चीज़ शॉर्टकट में यहाँ पर बता दिया गया और इसी तरह आप लोगों को लिखना है अगर ये सवाल पूछता है तो। आगे बढ़ते हैं।
इब्राहिम सक्का की मौत किन हालात में हुई लिखिए। इब्राहिम सक्का की मौत कैसे हुई, किन हालात में हुई, आप लोगों को लंबा चौड़ा पाँच नंबर वाला है तो लंबा चौड़ा लिखकर आप लोगों को खुलासा कर देना है, बता देना है। तो चलिए देखते हैं आंसर। इब्राहिम सक्का धोरन गांव के बेदार खां देशमुख की बहन से इश्क करता था। गुर्बत के वजह से अपने इश्क के इजहार में खामोश रहता था। अचानक धोरन गांव में एक हंगामा पैदा हुआ कि बेदार खां के यहाँ चोर घुस गया है। उसके बाद मालूम हुआ कि बेदार खां की बहन ने खुदकुशी कर ली। जनाजा कब्रिस्तान की तरफ लेकर गांव वाले चले। पीछे पीछे रात की तारीकी में इब्राहिम सक्का भी चल रहा था। अफसाना निगार को एक मुट्ठी मिट्टी देकर कहा कि इसे उसकी कब्र पर डाल दीजिएगा। सुबह को लोगों ने देखा कि इब्राहिम सक्का कब्र से चिमटा हुआ यानी कि सिमटा हुआ है और उसकी रूह परवाज़ कर गई है। इस तरह इब्राहिम सक्का ने अपनी मोहब्बत में जान दे दी। यही आप लोगों को लिख देना है लंबा चौड़ा। और कहानी तो आप लोग जानते ही हैं, बेचारा इब्राहिम सक्का जो है चौथी क्लास का स्टूडेंट, मतलब चौथी क्लास तक ही पढ़ाई किया रहता है, लोगों को पानी पिलाता है, साकी रहता है। और ये बेदार खां देशमुख जो कि मतलब उस गांव का सबसे हट्टा कट्टा और आप बोल सकते हैं सबसे ख़तरनाक इंसान था, बेदार खां देशमुख की बहन से इश्क कर लेता है, जिसकी वजह से ये अपने मतलब अपने मोहब्बत का इजहार नहीं कर पाता है बेदार खां देशमुख के यहाँ जाकर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गरीब रहता है ना, गुर्बत की वजह से अपने इश्क का इजहार नहीं कर पाता है और चुपचाप रहता है बेचारा। एक दिन जो है ना बेदार खां देशमुख के यहाँ मतलब ये हंगामा होता है कि चोर घुसाया है, चोर घुसाया है, और फिर लोग अफवाहें उठाते हैं कि चोर नहीं घुसा था, बेदार खां देशमुख की जो बहन है उसका आशिक आया हुआ था। फिर अगले दिन पता चला कि बेदार खां देशमुख की बहन जो है ना वो खुदकुशी कर ली है। सभी लोग कब्रिस्तान में लेकर जा रहे थे, पीछे पीछे इब्राहिम सक्का भी जा रहा था। उसके बाद से जो राइटर हैं अफसाना निगार, उसको एक मुट्ठी मिट्टी देते हैं, दे, देता है इब्राहिम सक्का कि ये मेरी तरफ से इस मिट्टी को उस कब्र पर डाल दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद से सुबह को लोग देखते हैं कि इब्राहिम सक्का भी उस कब्र से सिमटा हुआ है और उसकी जो रूह है प्रवास कर गई है, यानी कि रात भर उस ठंड में कांपते हुए रोते रोते उस कब्र पर अपना जान जो है ना कुर्बान कर दे, यानी कि इब्राहिम सक्का की भी मौत हो जाती है। और इस तरह इब्राहिम सक्का अपनी मोहब्बत में जान गंवा बैठता है, ठीक है। तो इस तरह नहीं करना चाहिए, इससे हम लोग को यही सीख मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। हाँ, इब्राहिम सक्का का खुलासा लिखिए। देखिए, इब्राहिम सक्का सलाम बिन रज़ाक का अफसाना है। यह अफसाना समाज के कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले एक बहशती के गिर्द घूमती है। अफसाना निगार एक स्कूल का मुआयना करने स्कूल इंस्पेक्टर की हैसियत से धोरन गाँव आते हैं। यही वह स्कूल है जहाँ वो 25 वर्ष पहले एक मुदर्रिस की हैसियत से मुकर्रर हुए थे। उसी गाँव में बहशती इब्राहिम सक्का रहता है, जो पूरे गाँव के लोगों के घर जाकर पानी भर दिया करता था। वह मामूली शक्ल व सूरत का इंसान और नहायत गरीब है, ठीक है। और वही जो कहानी है वो बताया गया है, लंबा चौड़ा लिख दिया गया है। बस आप लोग को थोड़ा पकड़ बनाना है कि लिखना आप लोग को कैसे है, लफ्ज़ों को सजाकर किस तरह लिखना है, ये आप लोग पकड़ बना लीजिए, ठीक है। वह एक खुददार और मेहनत कश इंसान है, किसी के रहम व करम और दूसरों के टुकड़ों पर जीना नहीं चाहता है, बल्कि मेहनत की रोटी खाना पसंद करता है। चूँकि वह बीस पच्चीस वर्ष का नौजवान लड़का है, इसलिए उसके अंदर भी मोहब्बत के एहसास व जज्बात उभरते हैं। वह एक ऊंचे तबके की लड़की से मोहब्बत करता है, लेकिन गरीबी की वजह से अपनी मोहब्बत को नहीं पा सका। वह सब खामोशी से सहता है, यहाँ तक कि उस लड़की की मौत हो जाने पर उसकी कब्र पर अपनी जान दे देता है और इस तरह कहानी इल्मिया के साथ इख्तिताम पर इख्तिताम पज़ीर हो जाती है। तो यह है कहानी लंबा चौड़ा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की नसर निगारी की खसूसियत बयान कीजिए। इनकी नसर निगारी की खसूसियत यानी कि विशेषता बताना है आप लोगों को। तो देखिए लिखा हुआ है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हिंदुस्तान की आज़ादी के बहुत बड़े सियासतदां और ख़तीबुल हिंद थे। उन्होंने तर्जुमानुल कुरान लिखा था। तफसीर के एतबार से नहायत उम्दा हैं। गुबार ख़ातिर उनकी नसरी तसनीफ़ है, जिनकी बुनियाद पर उर्दू ज़ुबान व अदब में एक साहब तर्ज अदीब की हैसियत से मशहूर व मारूफ़ है। उनकी ख़ुतूत की ज़ुबान में नसर की दिलकशी मौजूद है और अरबी व फ़ारसी की अल्फाज व तराकीब से गरेज़ की उम्दा कोशिश की है। तो इस तरह आप लोगों का आंसर लिखना है। आगे बढ़ते हैं। मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तान की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है, यहाँ पर आप लोगों को बताना है। तो मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तान की चाय को सयाल हलवा से ताबीर किया है। वह खुद चीनी चाय पीते थे, यानी कि चीन की चाय पीते थे जो आतिश सयाल की तरह है, लेकिन मौलाना सा, सादी चाय पीते थे। हिंदुस्तान में जब अंग्रेज़ आए तो चाय का रिवाज़ अमल में आया। इस तरह चाय की असलियत ख़त्म हो गई और दूध और चीनी में चाय मिलाने का रिवाज़ अमल में आया। इसलिए मौलाना आज़ाद जो है ना हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहते थे। मौलाना आज़ाद का मानना था कि चाय का मतलब सिर्फ पानी हो और चाय पत्ती हो और कुछ नहीं, लेकिन हिंदुस्तान की चाय को इसलिए वो सयाल सयाल हलवा कहे हैं क्योंकि हिंदुस्तान की चाय में दूध डाला जाता है, चीनी डाली जाती है और उसमें क्या क्या डाल कर सयाल हलवा बना दिया जाता है, अदरक इलायची वगैरह जो भी डाला जाता है वो डालकर सयाल हलवा बना देते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो वही बताए हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कि हिंदुस्तान की जो चाय है ना वो सयाल हलवा है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि गालिब और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का बहैसियत मकतूब निगार मुआजना कीजिए। भाई गालिब और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की मकतूब निगारी की खसूसियात बताना है, यानी कि विशेषताएँ बतानी है। तो देखिए मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां गालिब और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मकतूब निगारी तारीख़ का एक कीमती सरमाया है। मौलाना आज़ाद रांची के चार साल नज़रबंदी में और किला अहमद नगर की असीरी में गुबार खातिर जैसे अदबी शाहकार की तख्लीक की। वही जो है ना मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की तारीफ़ वगैरह की गई है और मिर्ज़ा गालिब की तारीफ़ यहाँ से स्टार्ट हो रही है। कहाँ से? हाँ, जहाँ तक कि गालिब और आज़ाद की मकतूब निगारी की मुआजना की बात है तो उसके कई असबाब जो है कई असबाब हैं। अव्वल गालिब की मकतूब निगारी की तारीख़ यह है कि उर्दू ज़ुबान में वह अदब, उर्दू ज़ुबान व अदब अपनी फ़ितरी हालत पर कायम है। इसी बिना पर मकतूब निगारी की ज़ुबान सादा और फ़ितरी आंग पर कायम थी। लेकिन मौलाना आज़ाद के दौर में उर्दू नसर की ज़ुबान कई इर्तिक़ाई मराहल को तय कर चुकी थी। इसी वजह से मौलाना के ख़ुतूत, मौलाना अबुल आज़ाद के ख़ुतूत में आलमाना रंग और अदबी शान मिलती है वगैरह वगैरह। आप लोग देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा ये लंबा है, तो आप लोग इतना लंबा लिख भी सकते हैं, नहीं तो इसको आप लोग शॉर्ट कर छोटा करना चाहें तो छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन जितना लंबा है उतना लंबा लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नज़्म गुफ्तगू का मुख्तसर खुलासा कीजिए। अब देखिए, अफसाना में से कोई एक अफसाना पूछ सकता है खुलासा करने की, और नज़्म याद कर लीजिएगा। जितना भी आप लोग के बुक में नज़्म दिया गया है ना, सभी नज़्म को पढ़ लेना है, जो कि मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। देख लेना है कि कौन से नज़्म में क्या बताया गया है, कौन से कविता में क्या बताया गया है, उसको ध्यान में रख लेना है, क्योंकि नज़्म में से कोई ना कोई एक नज़्म, एक कविता का खुलासा करने के लिए पक्का है कि पूछेगा। तो देखिए, जैसे कि यहाँ पर पूछ दिया है नज़्म यानी कि कविता गुफ्तगू का मुख्तसर खुलासा कीजिए। खुलासा लिखना है कि इस गुफ्तगू नाम के नज़्म में, इस कविता में क्या बताया गया है। अब देखिए, जवाब मैं आप लोगों को पढ़ देती हूँ कि नज़्म गुफ्तगू अली सरदार जाफ़री की नज़्म है। इस नज़्म को उन्होंने हिंदू पाक की दोस्ती के नाम मंसूब किया है। इस नज़्म में उन्होंने मुल्क के दरमियान होने वाले मसलों से निजात की तरकीब बताई है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के पड़ोसी हैं। आज़ादी के बाद मुल्क का बंटवारा हुआ और दोनों ममालिक एक दूसरे के दुश्मन हो गए। गुफ्तगू ऐसी चीज़ है जिससे बड़ा से बड़ा मसला आसानी से हल हो सकता है, इसलिए दोनों मुल्कों के दरमियान ऐसी मुलाकात हो और उस वक्त तक ख़त्म ना हो जब तक कि उनकी आपसी दुश्मनी ख़त्म ना हो जाए। जो हाथ पत्थर मारने के लिए उठते हैं उन हाथों से दोस्ती का दामन थाम लेना बेहतर है। एक दूसरे के शिकवा को भूल कर मोहब्बत के जाम झलकाएँ, ऐसा करने से दोनों मुल्क का मुस्तकबिल रोशन होगा। वही बात बताने की कोशिश किए हैं कि गुफ्तगू ऐसी चीज़ है ना कि बड़े से बड़े मसले को गुफ्तगू के ज़रिए ख़त्म किया जा सकता है। और गुफ्तगू नाम के इस नज़्म, इस कविता के जो राइटर हैं, यही बताने की कोशिश किए हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो गलतफहमियाँ हैं, जो दुश्मनी है, तो अगर ये दोनों मुल्क एक जगह बैठकर गुफ्तगू करें, कन्वर्सेशन, बातचीत करें और इतने लंबे समय तक बातचीत करें कि जब तक इनकी दुश्मनी ख़त्म ना हो जाए तब तक ये बात, ये गुफ्तगू चलती रहनी चाहिए। ठीक है, तो इनको ऐसा लगता है, शायर को ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच अगर गुफ्तगू होती है, कन्वर्सेशन होता है, बातचीत होती है, तो उनके बीच की जो भी गलतफहमियाँ हैं, जो भी दुश्मनी है, वो ख़त्म हो जाएंगी और फिर से ये दोनों मुल्क एक दूसरे के दोस्त बन जाएंगे। तो वही बात बताया गया है। आगे बढ़ते हैं। नज़्म गुफ्तगू में शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया है। लो भाई, वही सवाल घुमा कर पूछा है। देखिए, यहाँ पर पूछा गया है कि नज़्म गुफ्तगू का मुख्तसर खुलासा कीजिए, इसमें क्या बताया, इसका गुफ्तगू नाम की कविता में क्या बताया गया है, ये खुलासा करना है। और वही बात को थोड़ा सा घुमा कर यहाँ पर पूछा गया है कि गुफ्तगू में शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया है। बात तो वही है, क्वेश्चन तो वही पूछा जा रहा है, तो आंसर आप लोगों को उसी तरह लिखना है कि नज़्म गुफ्तगू में शायर ने इन ख़यालात का इजहार किया है कि आज़ादी से पहले दोनों ममालिक अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे।
सब हाथ मिलकर आज़ादी की लड़ाई लड़ी और आज़ादी भी मिली, मगर आज़ादी के बाद मुल्क का बंटवारा हो गया और दोनों ममालिक एक दूसरे के दुश्मन बन गए। इसलिए दुश्मनी को गुफ्तगू के ज़रिए ख़त्म किया जा सकता है। इसलिए दोनों मुल्कों के दरमियान ऐसी मुलाकात हो कि ऐसी मुलाकात हो और उस वक्त तक ख़त्म ना हो जब तक कि इन दोनों के दरमियान के मसले और दुश्मनी ख़त्म ना हो जाए और एक दूसरे के शिकवे को भूलकर दोस्ती का हाथ बढ़ाएं। ऐसा करने से दोनों मुल्कों का मुस्तकबिल रोशन होगा। वही बात लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नज़्म, अब देखिए यहाँ पर जो कविता है मेरा सफ़र, इसका खुलासा करने के लिए पूछा जा रहा है। मैं आप लोगों को बोल रही हूँ ना, जितना भी आप लोग के बुक में नज़्म दिया गया है उसमें से एक ना एक नज़्म तो है पक्का है कि पूछेगा आप लोग के बोर्ड एग्जाम में, इसलिए याद कर लीजिएगा। मेरा सफ़र नज़्म का खुलासा करने के लिए बोल रहा है, तो आप लोग को स्टार्टिंग कैसी करनी है ये देख लीजिए ध्यान से कि नज़्म मेरा सफ़र अली सरदार जाफ़री की नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने मौत की हकीकत को बयान किया है। मौत हर जानदार पर लाज़मी है, लेकिन उसके साथ ही पैदाइश का अमल भी जारी रहता है। मौत जब आती है तो उससे पहले आंखों की रोशनी चली जाती है, ज़ुबान से आवाज़ बंद हो जाती है। मौत से पहले वह सारी शक्लें मसख हो जाती है जो इंसान ज़िंदगी में खुशगवार लम्हे गुजार चुका होता है। नज़्म के आखिरी हिस्से में शायर कहता है कि मौत के बाद लोग मुझे उस वक्त याद करेंगे जब मैं कुछ अच्छा काम कर जाऊंगा, मेरी अच्छाई ही मुझे मरने के बाद ज़िंदा रखेंगी। वही बात है मेरा सफ़र नाम की इस नज़्म नज़्म में जो है ना शायर यही बताने की कोशिश की है कि मौत आने से पहले कौन कौन से दृश्य हमें दिखाई देते हैं, क्या क्या होता है, कौन कौन सी घटनाएं हमारे साथ होती है, और उसके बाद से मौत जब हो जाती है ना तो हम कुछ ज़िंदगी में जो अच्छा काम करके गए रहते हैं उसको लोग याद करते हैं, हम मर कर भी अमर रहते हैं। ढेर सारी बात। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि नज़्म कविता खेती जो है ना, खेती नाम की इस कविता का खुलासा लिखिए। इसका भी लिखा हुआ है खुलासा किस खेती नाम के नज़्म में क्या बताया गया है। नज़्म खेती अमीक हनफी की नज़्म है। ग्यारह मिसरों पर मुश्तमिल यह नज़्म इंसान के बका और उसकी फ़ना के मरहलों के साथ ही वक्त की कौद से हमें आशना करवाती है। वक्त इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। खेती नाम के इस नज़्म, इस कविता का मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर कौन है? तो वक्त। वक्त हमें मवाक़ी देता है और फिर खुश होता है। इंसान के हाथों ही इंसान के मुक़द्दर का फ़ैसला होता है, ऐसा फ़ैसला जिसका नतीजा हमेशा फ़ना ही होता है। तमाम इंसान वक्त की खेती है, वक्त के हाथों वक्त का लुकमा ही बनना पड़ता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वक्त जो है ना हमें बढ़ने के मौका देता है, खुश हम अपनी ज़िंदगी में खुश रहते हैं, खुशी के लम्हे बिताते हैं, और जितने भी लोगों के साथ हम लोग रहते हैं, जो भी हम लोग अपने अच्छे पल जो है ना गुजारते हैं या फिर जो भी बुरे पल हैं हमारे, जो भी घटनाएं हम अपनी ज़िंदगी में जो भी लम्हों को जीते हैं, ठीक है, ये सभी चीज़ों की इजाज़त हमें वक्त देता है कि अपनी ज़िंदगी में जो चाहे वो करो, लेकिन आखिर में वक्त जो है ना हमें लुकमा बना ही लेता है। लास्ट में हमको एक ना एक दिन मर ही जाना है, हमें मौत आनी ही आनी है, तो वही बोला जा रहा है। आगे बढ़ते हैं।
नज़्म खेती का मरकज़ी ख्याल बयान कीजिए, बात वही है। नज़्म खेती का खुलासा कीजिए, फिर मरकज़ी ख्याल यानी कि थीम बताइए, बात वही है। तो देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर, नज़्म खेती में यह बताया गया है कि वक्त हमें मौक़े देता है यानी कि मौका देता है और फिर खुश होता है। मौका देता है कि जाओ तुम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे करना चाहते हो ना कर लो। खुश होता है इस बात के लिए क्योंकि तुम अपनी ज़िंदगी में जो चाहो करना चाहते हो कर लो, लेकिन आखिर में तुम्हें मरना ही है, आखिर हम तुम्हें अपना लुकमा बना ही लेंगे। तो जो चाहे अपनी ज़िंदगी में है ना कर लो, खुश होना है खुश हो लो, अपने ज़िंदगी में जिससे बातें करनी है, जो भी पाना चाहते हो पालो, आखिर में तुम्हें तो हमारा लुकमा बनना ही है। तो ये बोला जा रहा है कि वक्त के हाथों ही इंसान के मुक़द्दर का फ़ैसला होता है। वक्त एक एक तरफ तो यह इंसान को एक ख़ास मरहले तक परवाने चढ़ाता है और दूसरी तरफ उन्हें फ़ना के हवाले कर देता है और तमाम इंसान इसकी खेती में फ़सल तैयार हो जाए तो मामूल के मुताबिक इंसानों के वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। वक्त का पूरा अमल दरअसल उसकी खुद अपने वजूद के बका के लिए बका के लिए होती है होता है। तो ये सारी बातें हैं। आगे बढ़ते हैं। बर्क़ कलीसा का खुलासा करना है आप लोगों को। बर्क़ कलीसा नाम का ये जो कविता है नज़्म, इसका आप लोगों को खुलासा लिखना है। तो देखिए इसका भी खुलासा लिखा हुआ है कि नज़्म बर्क़ कलीसा अकबर इलाहाबादी की नज़्म है। इस नज़्म में शायर ने मुसलमानों की बदहाली और बेराह रवी की तंज़ अंदाज़ में पेश किया है। बेराह रही को तंज़ अंदाज़ में पेश किया है। मुसलमान बुज़ुर्ग और पैगंबर और सहाबा के वाक़ात की तरफ इशारा करते हुए मौजूदा दौर के मुसलमानों को गैरत दिलाने की कोशिश की है। नज़्म बर्क़ कलीसा है ना, इसके ज़रिए जो अकबर इलाहाबादी हैं इस चैप्टर के राइटर शायर, वो ये बताने की कोशिश किए हैं कि मुसलमान जो पहले के मुसलमान थे ना, वो असली मुसलमान थे। अब मुसलमान में काफ़ी परिवर्तन हुआ है, अभी के मुसलमान पहले के मुसलमान के जैसे है ही नहीं, ठीक है। अभी सिर्फ नाम के मुसलमान हैं और वो लंबा चौड़ा, चलिए मैं पढ़ ही देती हूँ। नज़्म बर्क़ कलीसा में शायर ने मुसलमानों की बदहाली और बेराह रवी को तंज़ अंदाज़ में पेश किया है। शायर के मुसलमान शायर के मुसलमान बुज़ुर्ग के वाक़ात का भी जिक्र किया है। ऐसे मुसलमान के बारे में बयान किया है जो अंग्रेज़ी तहज़ीब को ही सब कुछ समझते हैं। जब अंग्रेज़ी मैम से मुलाकात हुई तो अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो अंग्रेज़ी मैम ने उससे कहा कि मुसलमानों के खून से इंसानों की खून की बू आती है। तो उस पर मुस्लिम नौजवान ने कहा कि मैं सिर्फ नाम का मुसलमान हूँ, आज के लोग आर्जी मोहब्बत और महबूब के लिए अपने दीन व मज़हब को भी छोड़ने के लिए तैयार है। सही बात है, अभी के जितने भी मुसलमान हैं अपने महबूब व मोहब्बत के लिए जो है अपने दीन व मज़हब को भी छोड़ने के लिए तैयार हैं। अभी के मुसलमान में काफ़ी परिवर्तन आया है, पहले के मुसलमान के जैसा अभी के मुसलमान तो है ही नहीं। वही बात लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं। नज़्म मुतशायर लिखने का मकसद क्या है?
तो ज़फ़र कमाली की नज़्म मुतशायर ज़रीफ़ाना आहंग से मरबूत है। देखिए यहाँ पर ये भी पूछता ना कि नज़्म मुतशायर का खुलासा कीजिए, तो भी आप लोग यही लिख सकते हैं, और नज़्म मुतशायर लिखने का मकसद क्या है तो भी आप लोग ये भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इस नज़्म के लिखने का मकसद तमसीली तमसीली क़ौतों को समाज के सामने पेश करना है। इस नज़्म में मुतशायर ऐसा है जो खुद शेर व अदब से ना आशना है, लेकिन रुपए पैसे के कमाने के लिए शेर व अदब की महफ़िल में एक साजिश करता है जो अदबी तौर पर जायज़ नहीं है। हर शोबा व फ़िक्र में बनावटी लोग अहम मुकाम हासिल करते हैं और दूसरे के कलाम से अपने आप को पेश करते हैं, और यह उर्दू अदब के लिए अभी अच्छी अच्छी बात नहीं है। यानी जो शायर है अपने कलाम से अदब को रोशनास करता है और अदब की तख्लीक करता है, लेकिन मुतशायर हकीकी शायर के कलाम को अपनाता है और कलाम का मदई बन जाता है, जो एक जुर्म एक जुर्म है। लेकिन आज के दौर में हकीकत पस पर्दा है और गैर हकीकत ज़ाहिर करता है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो हकीकत का शायर है ना, वो खुद अपने कलाम को अपनाता है, खुद लिखता है, वो खुद शेर व शायरी लिखता है, लेकिन जो मुतशायर होता है उसी कलाम का मदई बन जाता है, यानी कि उसी कलाम को चुरा कर पढ़ता है, जो कि कानूनन कानूनन नहीं आप बोल सकते, जो कि एक जुर्म है। लेकिन आज के दौर में लोगों को हकीकत कहाँ दिखाई देता है, और आजकल भी लोग ऐसे ही कर रहे हैं, दूसरों के कंटेंट को चुरा कर जो है ना अपने हिसाब से आप बोल सकते हैं उसको दिखा दे रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग आपको देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नज़्म मुतशायर का खुलासा लिखिए। लिखिए यहाँ पर पूछ भी दिया है, यहाँ पर पूछा है कि नज़्म मुतशायर लिखने का मकसद क्या है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। और यहाँ पर नज़्म मुतशायर का खुलासा लिखिए। ये नज़्म मुतशायर में ज़फ़र कमाली ने बातिल कौतों को समाज के सामने नंगा करने की कोशिश करते हुए उन्हें खुद एहतसाबी पर मजबूर किया है। इस नज़्म में ज़फ़र कमाली ने शायर से नाबलद होने के बावजूद शेर व अदब के नाम खाने कमाने वाले एक नाम निहाद शायर को तख्त मुश्तक बनाया है। आगे वही लिखा गया है कि नज़्म का उन्वान मुतशायर है, यानी ऐसा शख्स जो खुद शायर नहीं कहता है, जो शेर नहीं कहता है, ऐसा शख्स, वैसा इंसान जो खुद शेर नहीं कहता हो लेकिन समाज में शायर की हैसियत से अपने आप को पेश करने में कामयाब हो गया हो। यह बात सिर्फ शेर व अदब तक महदूद नहीं बल्कि ज़िंदगी के तमाम शोबों में ऐसे बनावटी लोग मरकज़ी और अहम मुकाम तक पहुँचे पहुँच गए हैं और अच्छे लोग हाशिए पर डाल दिए गए हैं कि इस तरह यह समाज हमें एक समाजी बीमारी की तरफ मुतवज्जह करती है, अच्छे और सच्चे लोग का हक मारने वालों को मुजरिम करार देती है। हाँ, ये बिल्कुल बात सच है और ये आप लोग अपने समाज में भी देखे होंगे, समाज के लोगों मतलब जिस तरह मुतशायर होता है ना, बनावटी शायर, जो असली शायर है उसके कलाम को, उसके शेर व शायरी को चुरा कर पढ़ता है और अपने आप को ऐसे दिखाता है जैसे कि वही शायर हो, मतलब जो असली शायर है उसका हक मारकर वो खुद अपने आप को शायर बतलाता है। इसी तरह आप लोग समाज में कई सारे लोगों को देखे होंगे कि जो किसी और का नकल करके अपने आप को बेहतर दिखाते हैं और वो अच्छे पोस्ट पर हैं, वो कुछ मतलब तरक्की कर रहे हैं, लेकिन जिसका वो हक मार कर जिसका नकल करके अच्छे पोस्ट पर है, वो इंसान जो कड़ी मेहनत कर रहा है, जो रियल में मेहनत कर रहा है, कठिन परिश्रम कर रहा है, उसको उतना सक्सेस, उतना तरक्की नहीं मिल पाती, उतना सक्सेस यानी कि सफलता नहीं मिल पाती है जितना कि वो इंसान उसकी नकल करके, उसका हक मार के क्या करता है, आगे बढ़ जाता है। तो इस तरह जो दूसरों के हक मारने वाले होते हैं ना, वो एक तरह से मुजरिम करार दिए जाते हैं, एक तरह से मुजरिम है वो। और उसी तरह है ये मुतशायर। और इस तरह समाज में बहुत सारे लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे और वही बात यहाँ पर बोला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा बात ना करते हुए। अगला सवाल है कि नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया है, क्या बताने की कोशिश की है शायर हम नहीं जानते नाम के इस कविता में। तो देखिए लिखा हुआ है जवाब में कि नज़्म हम नहीं जानते एक जदीद तर्ज की आज़ाद नज़्म है। यह नज़्म अफसानवी ज़ुबान अफसानवी ज़ुबान से ज़ाहिदा ज़ैदी ने उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा किया है। देखिए यहाँ पर अफसानवी नहीं रहेगा, इतालवी रहेगा, इतालवी ज़ुबान। अफसानवी ज़ुबान आप लोग सुने हैं? नहीं, इतालवी ज़ुबान रहेगा। यानी कि ये जो नज़्म है कविता हम नहीं जानते, ये इतालवी ज़ुबान यानी कि इटालियन भाषा में लिखी गई थी। लेकिन इस नज़्म को, इस कविता को इतालवी ज़ुबान से उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट करने का काम ज़ाहिदा ज़ैदी ने किया। और इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि इतालवी ज़ुबान से, यहाँ पर क्या रहेगा, इतालवी, अफसानवी नहीं रहेगा। इतालवी ज़ुबान से ज़ाहिदा ज़ैदी ने उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा किया यानी कि ट्रांसलेट किया। यह नज़्म तीन हिस्सों पर मुश्तमिल है। यह शायर के ख़यालात में नशीब व फ़राज़ है। पहले हिस्सा में शायर गैर यकीनी मुस्तकबिल के बारे में सोचता है और ज़माना के अफरा तफरी को पेश करता है, एक हसीन ख़याल को रूनुमा करता है, लेकिन उम्मीद के अंदेशा से घबराता नहीं, बल्कि एक उम्मीद की किरण तसव्वुर करता है जो ज़िंदगी के लुत्फ़ एहसास से बुलंद करता है और मुख्तलिफ़ फ़िक्री मरहलों से गुज़र कर एक नेक रिवायत की बुनियाद डालता है और दिल व दिमाग के बदलने की हौसला पैदा करता है। गोया मोहब्बत के जज्बों से सरशार नज़र आता है, जो एक तकलीफ़ एहसास है। तो ये कहानी का जो है ना, आप बोल सकते हैं, कहानी नहीं है बल्कि नज़्म है, हम नहीं जानते। इसकी में शायर के ख़यालात को बताया गया है कि नज़्म हम नहीं जानते, इस कविता में बताया गया है, शायर यही बताने की कोशिश की है, यही ख़यालात डाले हैं इस कविता में कि हम नहीं जानते हैं कि हमारा भविष्य, हमारा जो आने वाला फ्यूचर है वो कैसा होगा, अच्छा होगा कि बुरा होगा ये हम नहीं जानते, लेकिन क्यों ना हम एक उम्मीद की किरण लेकर चले कि हमारा आने वाला जो भविष्य है वो अच्छा ही होगा। तो ये जो है ना, शायर यही ख़यालात का इजहार किए हैं इस नज़्म, इस कविता में। आगे बढ़ते हैं। गालिब की ज़िंदगी की हालात बयान कीजिए। मिर्ज़ा गालिब के बता बारे में बताना है तो मिर्ज़ा अब्दुल्ला ख़ां गालिब, ठीक है, सत्ताईस दिसंबर सत्रह सौ संतानवे को आगरा में पैदा हुए थे। उनके वालिद मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग और उनकी वालिदा इज़्ज़तुन्निसा बेगम थी। बचपन में गालिब की वालिद का इंतकाल हो गया। उनके बाद उनके चचा नसरुल्लाह बेग ने अपनी सरपरस्ती में ले लिया। चचा के इंतकाल के चंद बरसों बाद गालिब अपनी माँ की सर सरपरस्ती में रहे। तेरह साल की उम्र में उनकी शादी उमराव बेगम से हुई और शादी के बाद मुस्तकिल तौर पर दिल्ली में सुकूनत इख्तियार कर ली। गालिब ने उर्दू फ़ारसी दोनों ज़ुबानों में शायरी की। रामपुर के दरबार से वाबस्ता हो गए और किला किला मुअल्ला के पेंशन भी अंग्रेज़ों ने जारी कर दिया। उसके बावजूद उनकी मुआशी परेशानियों में ख़ातिर ख्वाह तब्दीली नहीं आई। इसी परेशानी के आलम में पंद्रह फरवरी अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को दिल्ली में गालिब का इंतकाल हो गया और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में मदफून हुए। तो ये मिर्ज़ा गालिब के बारे में, उनकी हालात ज़िंदगी के बारे में बता दिया गया है। इसी तरह आप लोगों को लिखना है। अब देखिए यहाँ पर शेर की तशरीह करने के लिए देता है, जो कि भी पाँच नंबर का आप बोल सकते हैं, चार नंबर का भी, पाँच नंबर, जितना भी नंबर का आप पूछें आप लोगों को शेर की तशरीह किस तरह करना है ये मैं बता दे रही हूँ। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि दर्ज ज़ैल अशार में से किसी दो अशार यानी कि दो शेर की तशरीह करना है। तो देखिए पहला शेर है कि कैद में याकूब ने ली गोना यूसुफ की खबर, लेकिन आंखें रोज़न रोज़ने दीवार ज़िंदा हो गई। ये पहला शेर हो गया। और दूसरा शेर ये है कि मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर सर मार के तीसरे से मर जाना नहीं आता। ये दूसरा शेर है। और तीसरा शेर ये रहा कि कोताहियों की अपनी मैं तावील क्या करूं, मेरा हर एक खेल मुझी से बिगड़ गया। ये तीसरा। अब इन तीनों में से आप लोगों का आप लोगों को क्या करना है, इन तीनों में से किसी दो शेर का तशरीह करना है। तो देखिए तशरीह किया गया है पहले शेर का कि यह शेर गालिब की गज़ल से माखूज़ है। ये जो पहला शेर है कि कायद में याकूब ने ली गोना यूसुफ की खबर, लेकिन आखिर रोज़ने दीवारें ज़िंदा हो गई, ये जो शेर है गालिब की गज़ल से माखूज़ है। इस शेर में शायर बयान किया है कि जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जेल में थे तो याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खबर ना ली, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इंतज़ार में दर बदर दर व दीवार को देखते रहते थे और उन्हीं और उनकी आ, उनके आने की पूरी उम्मीद थी। यहाँ पर उनकी के दो बार लिखा गया है, कोई दिक्कत नहीं, इस तरह उर्दू में टाइपिंग गलत हो भी जाती है। तो उन्हें जो है ना उनके आने की पूरी उम्मीद थी। तो ये जो है ना शेर की तशरीह कर दिया गया है। इस तरह आप लोग को तशरीह कर देना है। अब देखिए दूसरा जो ये शेर है उसकी तशरीह यहाँ पर किया गया है कि यह शेर यगाना चंगेज़ी की गज़ल से माखूज़ है। इस शेर में शायर ने बयान किया है कि मुसीबत का आना लगा रहता है, इसलिए मुसीबत से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि मुसीबत आती है और चली जाती है, इसलिए मुसीबत से घबरा कर अपनी जान देनी नहीं चाहिए। वही बोला गया है यहाँ पर कि मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा। मुसीबत क्या है, ज़िंदगी में आता ही रहता है, परेशानियाँ आती ही रहती है, तभी तो खुशी सुख का महत्व समझ में आएगा ना। जब ज़िंदगी में परेशानियाँ ही नहीं रहेगी तो लोग सुख का खुशी का महत्व ही भूल जाएंगे। तो ज़िंदगी में तो परेशानियाँ आना ही आना है, मुसीबत तो आती ही रहेंगी, लेकिन मुझे सरमार के तीसरे से मर जाना नहीं आता। यहाँ पर यगाना चंगेज़ी बोल रहे हैं कि परेशानी आ रही है तो आने दो, लेकिन उससे लड़ेंगे हम हम ऐसे थोड़ा ना है कि पत्थर से सर मार कर मर जाएँ।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। उन परेशानियों से खुदा से यही दुआ करना चाहिए कि खुदा तू मुझे परेशानियां दे रहा है, मुसीबतें दे रहा है हमारी ज़िंदगी में तो दे, लेकिन उससे लड़ने की ताकत भी हमें दे, तौफीक भी अता फरमा। मेरे मौला मुझे ज़िंदगी में परेशानियां देना है तो दे, लेकिन उससे लड़ने की साहस, हिम्मत, हौसला ये हमें ज़रूर देना। उसी के साथ ऐसे दुआ करना चाहिए आप लोगों को। तो ये दो शेर की तशरीह कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। खलीलुर रहमान आज़मी की शायराना खसूसियत पर रोशनी डालिए। खलीलुर रहमान आज़मी की शायराना किस तरह की वो शेर व शायरी करते हैं, उनकी शायरी की क्या विशेषताएं हैं, इस पर रोशनी डालना है आप लोगों को। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि खलीलुर रहमान आज़मी की शायरी में गहरी महजूनियत पाई जाती है। उनकी शायरी में मौत का एहसास और ज़िंदगी को समेटने का अंदाज़ बार बार उभरता है। उनकी शायरी में गम अंगेज़ी और ज़िंदगी की हक़ाइक़ से फ़रार फ़रार के बजाय मुकाबला आराई देखने को मिलती है। उनकी शायरी में ज़िंदगी के गहरे तजर्बात और एहसास भी होता है। उनके अशार में दर्द और टीस की शिद्दत हद से ज़्यादा होती है। हो गया आंसर आप लोगों का, इसी तरह लिख देना है। आगे बढ़ते हैं। खलीलुर रहमान की अदबी खिदमात पर रोशनी डालिए। जवाब में लिखा हुआ है कि खलीलुर रहमान का बहैसियत लेक्चरर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में अलीगढ़ में तकर्रुर हुआ। देखिए खलीलुर रहमान आज़मी जो है ना, वो लेक्चरर के तौर पर, लेक्चरर के पोस्ट पर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में अलीगढ़ में जॉब करने लगे, उनको जॉब मिल गया। वह एक साथ शायर और नक़ाद दोनों हैसियत से अहमियत रखते हैं। शायरी में भी वह नज़्म और गज़ल दोनों असनाफ़ में अपनी मुस्तहकिम अदबी शनाख्त कायम करने में कामयाब रहे। वह तरक्की पसंद अदबी तहरीक से जुड़े रहें। उनकी शायरी के मजमूए शाये हुए। उनकी किताब नई नज़्म की सफ़र अब भी सबसे मयारी और मकबूल इंतखाब तस्लीम की जाती है। ये हो गया खलीलुर रहमान आज़मी की अदबी खिदमात पर रोशनी डाल दी गई है। आगे बढ़ते हैं। तारीख़ गोई से मुताल्लिक़ अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। तारीख़ गोई एक फ़न है, यह एक यानी कि कला है, यह एक मुश्किल लेकिन दिलचस्प फ़न है और यह उन्हीं ज़ुबानों में राइज है जो अरबी रस्म अरबी रस्मुल ख़त में लिखी जाती है। वलादत, शहादत, शादी, वफ़ात, किताबों की तसनीफ़, बादशाहों की तख्त नशीनी, फ़तूहात, खिताब याबी, मनसूब पर मामूरियत और इमारत की तामीर वगैरह जैसे वाक़ात के साल को महफूज रखना इस फ़न का मकसद है। तारीख़ आम तौर से इसी ज़माने में कही जाती है जिस उसी ज़माने में कही जाती है जिस ज़माने में वाक़या रूनुमा हो। तारीख़ उसी ज़माने में कही जाती है जिस ज़माने में वो घटना, वो वाक़या हुआ हो। आगे बढ़ते हैं। तारीख़ गोई की अदबी और तारीख़ी अहमियत पर रोशनी डालिए। जवाब में लिखा हुआ है कि तारीख़ गोई दूसरी कई सिनफ़ों की तरह फ़ारसी शायरी से आई है। फ़ारसी में इस फ़न का आगाज़ कब और किस वाक़े से हुआ, इसकी तहकीक अब तक नहीं हो सकी है। ये जो तारीख़ गोई है ये फ़ारसी से स्टार्ट हुआ। इस कला का आप बोल सकते हैं इस कला की शुरुआत फ़ारसी शायरी से स्टार्ट हुई, लेकिन फ़ारसी में इस कला का आगाज़ यानी कि शुरुआत कब हुआ था, किस वाक़े, कौन सी घटना से हुआ था, ये अभी रिसर्च नहीं हो पाया है, नहीं पता चल पाया है। लेकिन उर्दू शायरी की परवान चढ़ने तक यह सिन्फ़ बालिदा हो चुकी थी और यह फ़न मुश्किल है लेकिन दिलचस्प भी है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं, अता काकवी के हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालिए। अता काकवी के हालात ज़िंदगी के बारे में बताना है। तो अता काकवी 17 सितंबर 1906 ईस्वी में काको में पैदा हुए। पटना उर्दू फ़ारसी बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फ़रपुर और शोबा फ़ारसी पटना यूनिवर्सिटी से बहैसियत डायरेक्टर शोबा फ़ारसी के हुए और सदर जमहूरिया की सिटी फैक्ट ऑफ ऑनर से सरफराज किए गए। 8 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को पटना में उनका इंतकाल हो गया। अता काकवी की एक हैसियत तारीख़ गो की भी है। उन्हें एक लंबी मुद्दत तक शायरों, अदीबों और अपने ज़माने के मुअज़्ज़िज़ शख्सियात की मौत पर मुतअद्दिद तारीख़ें कहीं। उन्हें उन्होंने तारीख़ गोई में अपनी महारत का सबूत दिया। आगे बढ़ते हैं, क़तआत तारीख़ में तखर्जा का इस्तेमाल कब होता है? तो शायर मादे से दो काम लेता है, एक वाक़े के अहम इशारे बयान करने का और दूसरा इसलिए कि ऐदाद से वाक़े की साल ज़ाहिर करने, और इसलिए बसा औक़ात ऐसा मादा हासिल होता है जो हर लिहाज से मुनासिब हो, लेकिन उसके कुछ ऐदाद घट या बढ़ जाने की सूरत में शायर मादा वही रखता है, रख लेता है, लेकिन मगर उस शेर में यह इशारा कर देता है कि इतने ऐदाद का इजाफ़ा करना या हज़फ़ करना है। इस हज़फ़ करने को तखर्जा कहते हैं। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है। तामिया किसे कहते हैं, ये 2 और 3 नंबर में पूछ सकता है। ऐदाद के इजाफ़ा करने को तामिया कर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, फ़साना अजायब ये जो दास्तान है इसका खुलासा लिखिए। तो इसका खुलासा लंबा चौड़ा आप लोगों को लिखना है। फ़साना अजायब रजब अली बेग सुरूर की दास्तान है। इस दास्तान में बादशाह की सादगी और दरवेशाना सफ़ात को उजागर किया है। बादशाह अपना मुल्क साइल को सौंप देता है और ख़ुद मलिक और ख़ुद मुल्क से बाहर चला जाता है और सफ़र की परेशानी उठाता है। वह अपनी सादगी की वजह से सौदागर के धोखा में आ जाता है। सौदागर उसकी बीवी को धोखे से अपने साथ ले जाता है और बादशाह उसकी तलाश में निकल उसकी तलाश में निढाल हो जाता है, यानी कि ढूंढता है चारों तरफ उसको, मतलब उसकी बीवी मिलती नहीं है और उसका एक बच्चा डूब जाता है और दूसरा जो है ना दूसरे को भेड़िए उठाकर लेकर चला जाता है। तो इस तरह जो है ना बादशाह के हाथ में कुछ नहीं बचता है, उसकी बीवी भी चली जाती है, उसका तख्त ताज भी चला जाता है, उसके दोनों बच्चे भी चले जाते हैं। बादशाह बेचारा अब वो क्या करे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तहरीक की कामयाबी से समाज की कौन कौन सी बुराइयां ख़त्म होगी। तहरीक यानी कि आंदोलन अगर कामयाब हो जाता है, सफल हो जाता है, तो समाज की कौन कौन सी बुराइयां ख़त्म हो जाएगी, यही आप लोगों को बताना है। देखिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है बट कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ा सा ब्रेक ले सकते हैं, दो तीन मिनट के लिए आप लोग ब्रेक ले सकते हैं। उसके बाद से फिर यहीं से आप लोग देखेंगे तो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से माइंड में फिक्स होंगी। और उसके बाद से वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा अभी तक लाइक नहीं किए तो, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बीच में आप लोग को याद भी दिला दे रही हूँ अगर भूल गए होंगे तो। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि तहरीक साला से मुराद पुरअमन और कामिल इनकलाब है। पुरअमन यानी कि अहिंसात्मक आंदोलन, जो हमेशा अगर आंदोलन करो तो अहिंसात्मक करो, हिंसात्मक में बहुत दिक्कत हो जाती है, लाठीचार्ज वगैरह एक दूसरे पर आक्रमण करना, हिंसात्मक आंदोलन तो नहीं करना चाहिए, अहिंसात्मक ही अपनाना चाहिए। और इसी से हम अपनी समाजी निज़ाम को दुरुस्त कर सकते हैं। जयप्रकाश नारायण ने लोकनायक की हैसियत से नौजवान तलबा से कहा है कि हिंदू मुस्लिम के माबेन से माबेन जो इन इख्तलाफ है वो एक लानत मसला जहेज़ से परहेज़ करना होगा। और मैं वालिदीन से यह कहना चाहता हूँ कि आपकी औलाद जानवर नहीं है कि उस घोड़े बैल समझकर उसका सौदा कर दिया जाए। बहुत शर्म की बात है कि अभी भी जो है ना आ, मतलब जहेज़ लिया जाता है, किसी भी मज़हब और धर्म में जायज़ नहीं कि शादी में जहेज़ लिया जाए, लेकिन फिर भी अभी क्या बताया जाए, अभी का तो और भी ज़्यादा जहेज़ दहेज़ वगैरह चल रहा है, तो ये आजकल सबसे ज़्यादा हो रहा है। तो इसके ख़िलाफ़ वो आंदोलन हुआ था। और लंबा चौड़ा आप लोग पढ़ सकते हैं, लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा लेट हो रही है, आगे बढ़ते हैं फटाफट, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा लेट हो लेकिन चीज़ें समझ में आनी चाहिए। जोश की शायराना खसूसियत पर रोशनी डालिए। अब यहाँ पर जोश मलीहाबादी की शायराना खसूसियत यानी कि उन, उनकी शेर व शायरी की विशेषताओं के बारे में बताना है। तो इनका भी देखिए विशेषताएं लिख दिया गया है कि जोश की शायरी में दिलकशी पाई जाती है। जोश एक इनकलाबी शायर हैं। उनकी नज़्म निगारी में तख़ील की बुलंदी, जोश व निशात और सरमस्ती नुमाया है। उनके यहाँ तशबीहात और यहाँ पर मिटक चुका है दरवाक़ात, उसमें नदरत व नज़ाकत की नुमाइश है। हकीकत यह है कि जोश ने मुख्तलिफ़ पहलुओं को अपनी शायरी में नुमाया किया है और उनकी शायरी का मौज़ू फ़ितरत निगारी और मंज़र निगारी है। ठीक है, जोश की शायरी में इनकलाब की रवानी नुमाया है। तो इस तरह आप लोग लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि नज़्म यानी कि ये जो कविता है आवारा, इसका खुलासा लिखिए। अब आवारा नाम के इस कविता का खुलासा लिखना है। तो देखिए लिखा है कि इसरारुल हक मिजाज लखनवी की यह नज़्म आवारा इश्तराकियत और इनकलाब की आवाज़ है। तरक्की पसंद तहरीक की ज़ेर असर मिजाज ने अपने ख़यालात और अफ़कार के इजहार का नज़रिया पेश किया है। इस तहरीक।
इस तहरीक ने आज़ाद नज़्म निगारी की तर्जुमानी की है। शराबनोशी, हुस्न परस्ती, हुस्न शिदाई और इश्क की पामाली ने ज़हन पर अच्छा असर नहीं डाला, जिससे मिजाज की उम्र वफ़ा न कर सकी। और हालांकि उसकी उसके कलाम में सरमस्ती, फ़िक्र व नज़र की गरानी ने इनफरादी शान पैदा कर दी है। शहर की रात जगमगाती सड़कें, झिलमिलाती कुमकुमा और मेरे हाथों में दिन की मोहिनी तस्वीर है। आकाश पर तारों का जाल, सूफ़ी तसव्वुर जमाल और आशिक का ख़याल को कौन समझे, दिल का ख़याल जिसमें कैफ़ भी है और सुरूर भी, आवाज़ में सोज़ व साज़ है और इनकलाब का पैगाम। ये लंबा चौड़ा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं। सौदा की कसीदा निगारी पर तबसरा कीजिए। अब यहाँ पर सौदा की कसीदा निगारी के बारे में लिखना है, किस तरह की कसीदा लिखा करते हैं, उनकी क्या खसूसियत वगैरह, जो भी लंबा चौड़ा है। देखिए लिखा गया है कि सौदा की कसीदा निगारी में जज्बात निगारी है और सौदा उर्दू ज़ुबान व अदब के बड़े कसीदा निगार हैं। गज़ल गोई का आगाज़ भी सौदा ने बाज़ाब्ता किया। उनकी गज़लियात में मुबालगा आराई और इब्तदाल की रवादारी है, गोया एक इनफरादी आहंग है। सौदा और मीर का अहद एक तस्लीम किया जाता है और दोनों अपने अपने कलम के बादशाह हैं। एक को खुदाए सुखन और शहंशाह गज़ल कहते हैं तो दूसरे को मुल्कुल शुअरा कहा जाता है। तज़हीक रोज़गार लाजवाल हजवी कसीदा है। दिल्ली की मुश्तरका तहज़ीब व माशरत के इख्तलाफ़ात इस कदर इब्तरा थे कि सौदा ने घोड़े की हजविया बयान की, मगर मगर हकीकत में अहद मुग़ल के बदलते हुए सियासी हालात का मरसिया है। ये जो हजवी कसीदा है तज़हीक रोज़गार, इसमें इसके जो राइटर हैं वो भले ही घोड़े को आप बोल सकते हैं एक तरह से घोड़े को घोड़े का मजाक उड़ाए हैं, लेकिन घोड़े को नमूना बनाकर वो मुग़ल शासनकाल का मजाक उड़ाए हैं, मुग़ल शासनकाल की बेइज्जती किए हैं आप बोल सकते हैं। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को इसका आंसर लिख देना है अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछे तो।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का पाँच नंबर वाला most important subjective question. I think आप लोगों को हर एक क्वेश्चन समझ में आया होगा और लगभग सभी क्वेश्चन पर आप लोगों का कमांड भी होगा, क्योंकि जितना भी क्वेश्चन उठाया गया है बुक से ही उठाया गया है, चैप्टर से ही लिया गया है और ऑल चैप्टर पर आप लोगों को वन बाई वन करके पढ़ा भी चुकी हूँ। तो चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन पर तो कमांड होगा ही। तो हर एक क्वेश्चन पर आप लोग को कमांड कर लेना है, एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। ध्यान रहे इसी क्वेश्चन में से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, ये ध्यान में रखते हुए सारे क्वेश्चन पर आप लोग को कमांड कर लेना है, किसी भी हाल में एक क्वेश्चन भी नहीं छूटना चाहिए। तो चलिए कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।